बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। तो सेकंड फर्स्ट 10th class, जैसा कि आप जानते हैं हमने प्रीवियसली वर्नियर कैलिपर को पढ़ा था, ठीक है। अगर आपका कोई टॉपिक मिस हो गया तो आपको स्क्रीन पे इस वक्त शो हो रहा होगा, वहाँ से आप उस पर क्लिक करके उसको भी समझ सकते हैं, ठीक है। प्रीवियसली हमने वर्नियर कैलिपर को पढ़ा था, ठीक है ना, उसका प्रैक्टिकल को परफॉर्म किया था और आज के इस लेक्चर में हम परफॉर्म करेंगे Screw Gauge को, ठीक है बच्चों। आज हम पढ़ेंगे Screw Gauge क्या होता है, इससे हम किस तरह एक प्रैक्टिकल को परफॉर्म करते हैं, ठीक है बच्चों। हाँ, सबसे पहले आपको पता हो Screw Gauge होता क्या है, ठीक है। चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले लेटेस्ट लेक्चर आपका टाइमली पहुंच सके और आप उनकी तैयारी कर सकें, ठीक है बच्चों। और आपको मैं बता दूं, मेरी 10th class की practicals की एक प्ले लिस्ट है जिसमें आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, आपको स्क्रीन पर भी शो हो रही होगी, वहां से आप उस पर क्लिक करके उसमें मेरे ये सारे practicals ऐड होते जाएंगे, ठीक है। आपने कोई भी समझना हो वहां से आप उसको समझ सकते हैं, ठीक है। अभी हमारा ये लेक्चर नंबर 2 है, ठीक है। चलो टॉपिक करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले हमारे पास है Screw Gauge. इसकी एक बच्चों ये डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है, इसको हम पहले समझ लेते हैं ये है क्या। तो बेटे आप देखें, it is a U shape. ये कौन सी शेप है? यू शेप का हमारा इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। इसके ये कुछ पार्ट्स है। सबसे पहले जैसे हमने पढ़ा था वर्नियर कैलिपर में भी कितने स्केल होते थे, 2, इसमें भी कितने स्केल है, 2। कौन कौन से? जैसे ये देखें, ये है हमारा सर्कुलर स्केल, सर्कुलर स्केल, और ये है हमारा मेन स्केल, ठीक है। MS मतलब मेन स्केल, ठीक है बच्चों। हाँ, तो ये CS का मतलब भी सर्कुलर स्केल ही है। तो अब बेटे आप देख सकते हैं ये सर्कुलर स्केल मैंने बनाया और ये जो लाइन है, ये सेंटर, इसे कहते हैं बच्चों इंडेक्स लाइन, जिसके सामने ये सर्कुलर स्केल का जीरो आ रहा है। अगर ये आपने इसे बोलते हैं बच्चों रैचेट। हमेशा रैचेट से पकड़ के आपने इसको घुमाना है। बच्चे मिस्टेक करते हैं, वो इस थिम्बल से पकड़ लेते हैं तो इससे एरर आ जाता है इसमें, ठीक है। तो इनको एनविल और स्टड कहते हैं इन हिस्सों को, जिनको जब इसको आप घुमाएंगे क्लॉक वाइज तो ये टाइट हो जाएगा, इसके साथ जुड़ जाएगा। एंटी क्लॉक वाइज घुमाएंगे तो ये फिर ये स्केल पीछे आएगा और ये मेन स्केल आपको नजर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है बच्चों। हाँ जी, तो अब इसी तरह आगे इसको स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके लीस्ट काउंट के बारे में, ठीक है। उससे पहले आपको बता दूं इसके जीरो एरर के बारे में। जीरो एरर क्या होता है जी? तो बेटे अगर आपका ये जो जीरो है किसका, सर्कुलर स्केल का, इस इंडेक्स लाइन के सामने होगा तो कोई एरर नहीं है। If zero of circular scale is coincide with the zero off coincide with the index line, अगर वो इंडेक्स लाइन के साथ कोइंसाइड करेगा इसका मतलब है there will be no error, इसका मतलब है कोई एरर नहीं है। तो अब देखते हैं पॉजिटिव जीरो एरर कब होता है और नेगेटिव जीरो एरर कब होता है। तो बेटे देखें, अगर आपका ये जीरो ऑफ सर्कुलर स्केल, ठीक है, उस इंडेक्स लाइन से नीचे हो, बिलो हो, तो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं if zero of circular scale below index line, index line से नीचे होगा, इसका मतलब है पॉजिटिव जीरो एरर। और अगर अबव चला जाएगा, ठीक है, if zero of circular scale above index line, index line से ऊपर चला गया, इसका मतलब है नेगेटिव जीरो एरर है। और इसमें करेक्शन करने के लिए पॉजिटिव को आप प्लस करते हैं, नेगेटिव को माइनस करते हैं, ठीक है बच्चों। हाँ चले अब आगे चलते हैं, रीडिंग कैसे लेंगे। तो रीडिंग लेते हुए बेटे आपको पता हो, पहले बात करते हैं इसके लीस्ट काउंट की। लीस्ट काउंट में दो बातें जिक्र हुई हैं, जिसका एक है पिच ऑफ Screw Gauge और एक है हमारे पास number of division on circular scale. तो बेटे आप ये देखेंगे, नजर आ रहा है आपको कि जीरो नीचे 90 और दरमियान में 10 लाइनें हैं, इसका मतलब ये 100 डिवीजन है किस पे, इस सर्कुलर स्केल पे। तो ये भी एमसीक्यूज वाइवा में आपसे पूछा जा सकता है कि भाई सर्कुलर स्केल में कितनी डिवीजन है, कितनी होती है बच्चों, 100। और इसी तरह पूछा जा सकता है कि ये पिच ऑफ Screw Gauge का क्या मतलब है। तो बेटे इसका मतलब ये, जब आप इस रैचेट को पकड़ के घुमाएंगे, ये जीरो दोबारा घूम के दोबारा अपनी जगह पे आएगा, तो यहां पर आपको एक लाइन और शो होगी, ठीक है। तो इसका मतलब है ये एक लाइन 1 मिलीमीटर है, तो इस पूरी रोटेशन के बाद 1 मिलीमीटर वो पीछे हुआ सर्कुलर स्केल, इसलिए इसे कहते हैं पिच ऑफ Screw Gauge, जो कितनी है 1 मिलीमीटर। जब आपने इनको डिवाइड किया आपका लीस्ट काउंट आ गया 0.01 मिलीमीटर, ठीक है बच्चों। हाँ जी, तो अब इसी तरह बात करते हैं इसकी रीडिंग लेने का तरीका कि हमने इसकी रीडिंग किस तरह लेनी है। तो बेटा जैसे हमने वर्नियर कैलिपर की रीडिंग ली थी, इसकी भी इसी तरह कि पहले आपने लेना है बच्चों हमारे पास एक मेन स्केल की reading plus circular scale reading multiply least count, ठीक है बेटे। हाँ, तो इस तरह इसकी रीडिंग लेने का तरीका चला है। अब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं और देखते हैं कि हमारी रीडिंग क्या आ रही है, ठीक है बच्चों। चलते हैं अपने प्रैक्टिकल की तरफ। जी तो बेटा ये देखें, ये एक Screw Gauge है, ये इसका रैचेट है जिससे पकड़ के आप इसको घुमा, जिसको रैचेट क्यों कहते हैं क्योंकि ये देखें ये आवाज़ आ रही है इसे, ये घूम ही जा रहा है लेकिन ये अपनी जगह पे फिक्स हो गया इसका ये, तो इसलिए इसे रैचेट। अब इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये घूम लूज होना शुरू हो गया। और ये देखें ये हमारे पास ये जो सर्कुलर, ये सर्कुलर स्केल है और इसके अंदर ये इंडेक्स लाइन है और जिसके अंदर कौन सा स्केल है बच्चों हमारे पास मेन स्केल, ठीक है। तो ये देखें मेन स्केल नजर आना शुरू हो गया। अब आपको बताता हूँ पिच ऑफ Screw Gauge क्या मतलब है। तो ये जब मैंने इसको टाइट कर दिया दोनों जीरो इंडर लाइन के सामने, अब देखें ये जीरो उस इंडर लाइन के सामने, अब मैंने इसको घुमाना है, पूरी एक रोटेशन हो गई, देखना जीरो अपनी जगह वापस आएगा, ये घुमा के ये ज़ीरो आ गया वापस, ये देखेंगे ज़ीरो वापस है और देखें आपको एक लाइन नजर आ रही है। और अब देखें एक और दफा ज़ीरो घुमा के वापस लाऊंगा, ये ज़ीरो आया तो देखें दो लाइनें हो गई हैं। अब एक बार और दोबारा जब ज़ीरो आएगा तो तीन हो जाएंगी। ये देखा, तो ये मतलब है एक पूरी रोटेशन में एक लाइन वो पीछे होता जाएगा 1 मिलीमीटर, इसलिए इसे कहते हैं पिच ऑफ screw Gauge. ठीक है बच्चों, हाँ जी। तो आए अब हम एक चीज़ का डायमीटर मेजर करते हैं। Let's say ये हमारे पास एक पेन है, हम इसका मेजर करते हैं कि इसका डायमीटर क्या है। ठीक है बच्चों, हमेशा रैचेट से पकड़ के घुमाना है आपने, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो ये देखेंगे रैचेट को मैंने घुमाया, ये इसके अंदर आया, अब इसको मैंने टाइट कर दिया। लो जी ये टाइट हो गया। अच्छा भाई, तो ये देखें ये टाइट हो गया इसके अंदर। अब आप ये देखें रीडिंग, ये 10 से पीछे 5 के बाद 4 लाइनें नज़र आ रही हैं आपको, इसका मतलब है मेंस के रीडिंग क्या है 9। और ये देखें सर्कुलर स्केल पे आपको इंडेक्स लाइन के सामने 20 के ऊपर कितनी लाइनें हैं, 2, 20 के ऊपर 2 लाइनें, तो इसका मतलब वो 22 और ये है 9। चलाएं अब हम इसकी रीडिंग लेते हैं। ठीक है बच्चों
जी। तो बेटे हमारा मेन स्केल आया था 9 और सर्कुलर स्केल आया था बच्चों 22। मल्टीप्लाई लीस्ट काउंट कितना होता है आपको पता है, इसका 0.01 मिलीमीटर है। तो जब आपने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये 0.22 हो जाएगा मिलीमीटर, और इसको जब 9 में प्लस करेंगे तो इसका आंसर आएगा बच्चों हमारे पास it will become 9.22 millimetre. तो ये इस तरह आपने इसका डायमीटर मेजर कर लिया। ठीक है ना बच्चों, हाँ जी, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। तो अगर बेटे इसमें एरर होता, मिसाल के तौर पे पॉजिटिव एरर होता तो उस एरर को आप इसमें प्लस करते, मिसाल के तौर पे इसमें नेगेटिव एरर होता तो आप उसको इसमें से माइनस करते। ठीक है बच्चों, हाँ जी, तो करेक्शन भी जरूरी है। तो इस तरह आपने 3 बार इस एक्सपेरिमेंट को रिपीट करना है, उसका एवरेज लेना, जैसे आपको प्रैक्टिकल कॉपी में बताया गया। ठीक है, हाँ जी, चले उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। और अगर आपका कोई क्वेश्चन आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मेरी प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। ठीक है, चले मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सी you then, अल्लाह हाफिज़।